हेलो नमस्कार दोस्तों, फाइनली iOS 18 का Public Beta 1 है वो हमारे यहाँ पर इंडिया में लॉन्च हो चुका है। अगर आपके पास कोई भी आईफोन है, आईफोन 12, 13, 14 कोई भी है, अगर इसमें अपडेट आया है तो क्या गाइस आपको ये अपडेट iOS 18 का Public Beta करना चाहिए या फिर आपको थोड़ा इंतजार करना चाहिए। और गाइस यहाँ पर इस वीडियो में हम बात करने वाले कौन कौन सी bugs आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, क्योंकि मुझे काफी सारी bugs है वो देखने को मिली है। और यहाँ पर आपका जो मोस्ट डाउटली क्वेश्चन होगा कि भाई battery Drain कैसा है इस नए iOS 18 का हमारे आईफोन में, सारी बातें कवर अप करने वाला हूँ। बट इस वीडियो में गाइस मैं कोई भी ऐसे खास फीचर्स बताने नहीं वाला हूँ जो कि आपको ऑलरेडी पता ही हो। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले गाइस यहाँ पर मैं आपको सेटिंग में जाके बता ही देता हूँ, जो मेरे पास है वो है आईफोन 14 प्लस और अभी जो राइट now iOS का अपडेट आया है वो है गाइस आप देख सकते हैं iOS 18.0। गाइस ये Public Beta 1 है और उसका जो मॉडल वर्जन है वो है twenty two A five three zero seven I. और गाइस अगर मैं आपको सॉफ्टवेयर अपडेट में जाके बताऊं तो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पर जो मैं इंस्टॉल किया हुआ है वो है iOS 18.0 का जो बीटा अपडेट है वो है iOS 18 Public Beta। अब गाइस यहाँ पर बात आती है क्या आपको ये अपडेट करना चाहिए और यहाँ पर कौन-कौन से फीचर मिले हैं। तो फीचर में तो गाइस ऑलमोस्ट आपको सारे के सारे फीचर पता है कि भाई हमारे को न्यू कंट्रोल सेंटर मिल चुका है, हमको यहाँ पर न्यू हिडन आइकन मिल चुका है, मींस कोई भी एप्लीकेशन को आप हाइड करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं, कोई भी एप्लीकेशन को लॉक लगाना चाहते हैं तो वो सब कुछ कर सकते हैं। और साथ ही साथ गाइस काफी सारे कस्टमाइजेशन के जो फीचर है वो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिले हैं। अब चलिए bugs की बात ही कर लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले जो सबसे घटिया bugs देखने को मिली है वो है गाइस यहाँ पर न्यू फीचर है आई ट्रैकिंग में। अगर आप सेटिंग्स में जाएंगे तो गाइस यहाँ पर आपको एक्सेसिबिलिटी का एक फीचर्स देखने को मिल जाता है, जहां पर स्क्रॉल डाउन करके आपको एक नया फीचर मिलेगा, इस बार वो है आई ट्रैकिंग। अगर जैसे गाइस आई ट्रैकिंग को आप अनेबल करेंगे तो आपका गाइस थोड़ा सा यहाँ पर प्रोसेस होगा आई ट्रैकिंग करने के लिए, पर जैसे ही आपने प्रोसीजर कंप्लीट कर दिया फिर गाइस प्रॉब्लम होना स्टार्ट कर देगा। गाइस यहाँ पर कोई भी आपका एप्लीकेशन है वो वर्क नहीं करेगा, कोई फीचर टैप नहीं होगा, आप यहाँ पर अपने हाथों से भी कोई गाइस फीचर को अनेबल डिसेबल नहीं कर सकते। मेरे को सबसे घटिया bugs आई ट्रैकिंग में लगी है। हालांकि ये जो फीचर है वो भी बीटा में है तो हो सकता है आने वाले दिनों में इंप्रूव होगा, बट राइट now guys अगर आपको आई ट्रैकिंग के लिए iOS 18 में जाना है तो मैं आपको रिकमेंडेड बिल्कुल नहीं करता हूं। इसके अलावा गाइस एक और मेरे को वियर्ड बग देखने को मिला है, वो है गाइस ऐप आइकन मिसिंग। अगर यहाँ पर आप सेटिंग में जाके चेक करेंगे नोटिफिकेशन का आइकन तो आपको गाइस नोटिफिकेशन का जो आइकन है वो देखने को नहीं मिला है। काफी सारी जगह गाइस ये जो आइकन है नोटिफिकेशन का वो सारी जगह से गाइस रिमूव हो चुका है। तो अब मेरे को एक थोड़ा सा घटिया bugs लगा है, बट ऐसा कोई इश्यू मेरे को देखने को नहीं मिला है। एक और मेरे को bugs देखने को मिला है गाइस, वो है यहाँ पर लॉक स्क्रीन में। लॉक स्क्रीन में आप जाएंगे, अगर यहाँ पर आप कस्टमाइजेशन में जाएंगे और यहाँ पर गाइस आप लॉन्ग प्रेस करके कस्टमाइज में जाने के बाद अगर iOS 18 के कुछ वॉलपेपर आप चूज करेंगे तो यहाँ पर एक bugs आप लोगों को देखने को मिलेगा। कौन सा bugs? जैसे गाइस आप स्वाइप करेंगे तो कभी कभार यहाँ पर क्या होगा, कुछ आपको ग्लिच है वो देखने को मिलेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रॉपर तरीके से लोड होने में थोड़ा टाइम लग जाता है और काफी सारा गाइस टाइम ऐसा भी होगा कि आपका एक ही वॉलपेपर पे यहाँ पर स्टक हो जाएगा। इसके अलावा गाइस एक और bugs मेरे को देखने को मिला है जो कि वो है कंट्रोल सेंटर में। अब न्यू कंट्रोल सेंटर तो डेफिनेटली हमको मिल चुका है। अगर यहाँ पर टैप करेंगे और यहाँ पर गाइस एड कंट्रोल में जाएंगे तो एक ही विजेट को गाइस आप बार बार यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। लाइक कैसे, अगर मैं लो पावर मोड को यहाँ पर अप्लाई करूँ, डन बटन पर टैप कर दूं, तो गाइस यहाँ पर देखो, यहाँ पर भी एक मेरे पास लो पावर मोड है और यहाँ पर भी ये लो पावर मोड आ चुका है। अगर मैं एडोर एक और बार कंट्रोल सेंटर में जाके लो पावर मोड को अनेबल करूंगा तो एक और बार गाइस मैं यहाँ पर जो एड जो मेनू है उसका विजेट है उसको लगा सकता हूँ। तो थोड़ा सा वियर ग्लिच लगा क्योंकि बार बार एक ही एक विजेट हम लोगों को देखने को नहीं मिलना चाहिए। अब गाइस यहाँ पर स्वाइप अप करके आपका जो म्यूजिक प्लेयर है वो यहाँ पर अच्छी तरह से देखने को मिल जाता है और काफी सारी जो शॉर्टकट्स है वो देखने को मिल जाती है। अब गाइस यहाँ पर मेरे को एक और bugs देखने को मिली है जो bugs भी है और यहाँ पर फीचर है। तो चलिए मैं आपको वो भी, भी बता देता हूँ वो कौन सा है। तो गाइस अगर आप एप्पल म्यूजिक यूज करते हैं तो एक नया फीचर आया है हैप्टिक एप्पल म्यूजिक करके। अगर आप सेटिंग में चले जाते हैं और यहाँ पर गाइस आप एसेसिबिलिटी में जाएंगे तो एसेसिबिलिटी में एक गाइस नया फीचर मिला है म्यूजिक हैप्टिक का। अब म्यूजिक हैप्टिक फीचर तो काफी कमाल का है। अगर इसको आप अनेबल करेंगे और यहाँ पर कोई भी आप एप्पल म्यूजिक में जाएंगे और म्यूजिक प्ले करेंगे तो गाइस इतना वाइब्रेट करने लगता है कि आपका जो बैटरी हेल्थ है वो आसानी से यहाँ पर फाइव टू टेन परसेंट का जो ड्रॉप है वो देखने को मिलेगा विद इन वन या टू सॉन्ग में। एक बार डेफिनेटली आप ट्राई करना, काफी मस्त फीचर है। बट यहाँ पर जो वाइब्रेशन है वो काफी सारा देखने को मिलता है, जो कि मेरे को पर्सनली ये, ये जो फीचर है वो अच्छा तो नहीं लगा है, बट अगर एक दो बार आप यूज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अब यहाँ पर फाइनली गाइस और कोई मेरे को bugs तो देखने को नहीं मिले ही है। अभी राइट now आए हुए अपडेट को सिर्फ चार पांच घंटे ही हुए हैं, बट मैं आपको बताना चाहता हूँ अभी तक मेरे जो वर्जन देखने को मिला है वो काफी स्टेबल है, काफी स्मूथ है। अगर आप यहाँ पर iOS 18 में स्विच करना चाहते हैं तो डेफिनेटली जा सकते हैं। ये मेरा जो आईफोन 14 प्लस है प्राइमरी डिवाइस है, सारी बैंकिंग ऐप में यूज भी करता हूँ, उसमें गाइस कोई भी इश्यू मेरे को अभी तक देखने को नहीं मिला है, सारी ऐप प्रॉपर तरीके से वर्क करती है। अब यहाँ पर गाइस एक और बात मैं आपको बताना चाहता हूँ जो कि वो है बैटरी हेल्थ का। अगर गाइस आप आईफोन 14 प्लस या कोई भी आईफोन को यहाँ पर बैटरी हेल्थ के रिगार्डिंग देखेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा बैटरी ड्रॉप देखने को मिला है कंपेरेटिव iOS 17। अब गाइस यहाँ पर अभी बैटरी ड्रॉप इसलिए मेरे को देखने को मिला है क्योंकि इस दौरान मेरा जो आईफोन है वो यहाँ पर 17 से 18 में कन्वर्ट हुआ है, तो हो सकता है बैकग्राउंड प्रोसीजर में काफी सारा टाइम लग चुका होगा। अभी गाइस यहाँ पर देख सकते हैं और कोई ऐसा खास फीचर लोड नहीं लेता है कि आपका battery Drain रिड्यूस करे। अगर बात करें गाइस यहाँ पर बैटरी हेल्थ की, तो गाइस iOS 17 में मेरी भी बैटरी हेल्थ थी 91% और गाइस iOS 18 पर भी आने के बाद भी 91% भी है, तो यहाँ पर मेरे को कोई बैटरी ड्रॉप का इश्यू देखने को नहीं मिला है। अगर गाइस और फीचर्स की बात करें कि जो आईफोन 15 में और 15 प्रो में आया है कि भाई 80% पर आप स्टॉप कर सकते हैं, ऐसा कोई फीचर आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। अगर बात करें यहाँ पर टॉर्च का न्यू एनिमेशन की तो गाइस वो भी आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिला है, क्योंकि वो सिर्फ और सिर्फ डायनेमिक आइलैंड वाले बंदे को ही देखने को मिला है। एक और काफी कमाल का फीचर देखने को मिला है जो कि पर्सनली काफी मेरे को अच्छा लगा। अगर आप वॉल्यूम प्रेस करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं काफी माइनर सा आपको एक मस्त वेरिएंट देखने को मिलेगा जो कि लगेगा आपका यहाँ पर कुछ प्रेस हो रहा है। तो डेफिनेटली गाइस आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बता दीजिए क्या आपने यहाँ पर iOS 18 को इंस्टॉल किया है या फिर करने वाले हैं या फिर नहीं। तो चलिए गाइस अगर iOS 18 रिलेटेड कोई वीडियो देखने चाहते हैं तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइए। और यहाँ पर बाय the way आपने हमारे चैनल Tech Rush को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फॉर मोर Apple Update के लिए आप हमारे चैनल Tech Rush के साथ बने रह सकते हैं। तो चलिए गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।